एक्सरसाइज 1.1 क्वेश्चन नंबर 10 का प्रथम भाग है, लिखिए ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। व्युत्क्रम आपको याद होगा, गुणनात्मक प्रतिलोम, यानी ऐसी संख्या जिसको गुणा करने से एक आए। तो ऐसी परिमेय संख्या लिखनी है जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है। इसका उत्तर है शून्य, क्योंकि मान लीजिए हमारे पास एक संख्या है शून्य बटा एक, यदि इसका व्युत्क्रम लिखेंगे एक बटा शून्य तो यह जो है इसे डिफाइन नहीं किया जा सकता, हल नहीं किया जा सकता, इसलिए शून्य का व्युत्क्रम नहीं हो सकता। तो इसका उत्तर है शून्य। शून्य का कोई व्युत्क्रम नहीं होता है। याद रखिएगा, ऐसी परिमेय संख्या जिसका कोई व्युत्क्रम नहीं है उसका उत्तर है शून्य। शून्य का कोई व्युत्क्रम नहीं होता। उसके बाद है परिमेय संख्याएं जो अपने व्युत्क्रम के समान है। इसकी दो परिमेय संख्याएं ऐसी हैं, केवल दो परिमेय संख्याएं ऐसी हैं जो अपने व्युत्क्रम के बराबर होती हैं। उनमें पहली संख्या है एक। कैसे? एक को एक से गुना करके एक आता है, इसका मतलब इस एक का व्युत्क्रम है एक, इस एक का व्युत्क्रम है एक, यानी एक का व्युत्क्रम एक ही है, इसलिए पहली संख्या है एक। दूसरी जो संख्या है वो है माइनस एक, क्योंकि माइनस एक को माइनस एक से गुना करने पर एक गुना एक एक और माइनस इंटू माइनस प्लस एक आता है, यानी माइनस एक को जब माइनस एक से गुना करेंगे तो एक आएगा। इसका मतलब यह संख्या एक यह भी अपने व्युत्क्रम के बराबर है और माइनस एक यह भी अपने व्युत्क्रम के बराबर है। तो इन्हें आप ऐसे ब्रैकेट में लिख सकते हैं। तो ये दो संख्याएं ही ऐसी हैं जो अपने व्युत्क्रम के बराबर हैं। कौन कौन सी? एक और माइनस एक। इसके बाद है परिमेय संख्याएं जो अपने ऋणात्मक के समान हैं। वो परिमेय संख्याएं जो अपने ऋणात्मक के समान हैं। कोई भी परिमेय संख्या ऐसी नहीं है जो अपने ऋणात्मक के समान हो, सिर्फ एक जीरो ऐसी संख्या है। जीरो ही अपने ऋणात्मक के समान है। अदरवाइज अगर आप एक लिखेंगे तो एक लिखेंगे तो यह अपने ऋणात्मक माइनस एक के बराबर नहीं है। दो लिखेंगे यह माइनस दो के बराबर नहीं है। तीन लिखेंगे यह माइनस तीन के बराबर नहीं है। इस प्रकार से एक बटा दो लिखेंगे तो यह माइनस एक बटा दो के बराबर नहीं है। इस प्रकार से कोई भी संख्या ऐसी नहीं है, सिर्फ एक जीरो ही ऐसी संख्या है जो अपने ऋणात्मक के समान है।
इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है, रिक्त स्थान भरो, शून्य का व्युत्क्रम डैश है। हमने अभी पढ़ा देखिए पीछे कि शून्य का कोई व्युत्क्रम नहीं है, तो शून्य का व्युत्क्रम नहीं है। संख्याएँ डैश तथा डैश स्वयं के व्युत्क्रम है। कौन सी संख्याएँ हैं जो अपने खुद के व्युत्क्रम है? तो हमने अभी किया था एक और माइनस एक, ये दो संख्याएँ ऐसी हैं जो स्वयं के व्युत्क्रम है। इसके बाद है माइनस पांच का व्युत्क्रम डैश है, तो माइनस पांच का व्युत्क्रम होगा माइनस एक बटा पांच, पांच से पांच कट जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, एक बच जाएगा। तो यही व्युत्क्रम यही होता है कि इस संख्या को किस संख्या से गुना करें तो एक आएगा। तो माइनस पांच का व्युत्क्रम होगा माइनस एक बटा पांच। एक बटा एक्स जहां एक्स जीरो के बराबर नहीं है, इसका व्युत्क्रम होगा एक्स, उल्टा एक बटा एक्स का व्युत्क्रम होगा एक्स, एक्स का व्युत्क्रम होगा एक बटा एक्स। दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा डैश है, परिमेय है। यदि दो परिमेय संख्याएं हैं तो उनका गुणनफल भी हमेशा परिमेय होगा। और इस प्रकार आगे है, किसी धनात्मक परिमेय संख्या का व्युत्क्रम धनात्मक है। यदि धनात्मक परिमेय संख्या है तो उसका व्युत्क्रम भी धनात्मक होगा, ऋणात्मक परिमेय संख्या है तो उसका व्युत्क्रम भी ऋणात्मक होगा।